नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि महादेव को भोले भंडारी भी कहा जाता है, क्योंकि उनका स्वभाव इतना भोला है कि उनको कोई भी आसानी से प्रसन्न कर सकता है। उन्हें किसी चढ़ावे दिखावे की जरूरत नहीं है। उनके लिए भक्तों का प्रेम ही उनका छप्पन भोग होता है। महादेव अपने सभी भक्तों को अपनाते हैं, चाहे वो देवता हो, दानव हो, मानव हो या फिर पशु हो, वे सभी उनके लिए समान है। वे शमशान में भी निवास करते हैं और कैलाश पर भी। वे देवों के देव महादेव है तो भूतों और प्रेतों के देव महाकाल भी है। उनकी महिमा अद्भुत है। वे सबसे परे है और कोई उन्हें समझ नहीं सकता। वे अपने सच्चे भक्तों के मन में निवास करते हैं। पर हम सभी जानते हैं कि उनके सबसे प्रिय भक्त नंदी है। नंदी उनके वाहन, प्रिय भक्त उनके सेवक और उनके सबसे करीबी माने जाते हैं। इसलिए अगर भक्तों को अपनी प्रार्थना महादेव तक पहुंचानी हो तो वे नंदी जी के कानों में अपनी मनोकामना कह देते हैं। उन्हें यकीन होता है कि नंदी जी की बात महादेव अवश्य स्वीकार करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि नंदी महादेव के इतने प्रिय भक्त कैसे बने, वे कैलाश कैसे पहुंचे? आज हम आपके लिए नंदी जी के जन्म की और महादेव भक्ति की सत्य कथा सुनाने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आपका मन भी हर हर महादेव की धुन में डूब जाएगा। लेकिन इससे पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना ना भूलें। महादेव के अनेकों भक्तों की तरह उनका एक भक्त था जिनका नाम था केवट राम। वह महादेव को अपना आराध्य मानता था, सदैव उनकी भक्ति में लीन रहता था। वह खेती करके अपना गुजारा किया करता था, किंतु उसकी एक ही चिंता थी कि उसकी कोई संतान नहीं थी। उसने और उसकी पत्नी ने कितनी मन्नतें मांगी थी, पर कुछ भी असर नहीं हो रहा था। वह सदैव महादेव को याद करता और उनसे अपनी संतान के लिए प्रार्थना किया करता था। एक बार उसने ठान लिया कि जब तक महादेव उसे संतान की प्राप्ति का वरदान नहीं देते, वो ना ही अन्न और ना ही जल ग्रहण करेगा। उसने कई दिनों तक इस व्रत का पालन किया और महादेव को पुकारता रहा। महादेव केवटराम की ऐसी भक्ति को देखकर प्रसन्न हुए और केवटराम के सामने प्रकट हुए और उसे वरदान मांगने को कहा। केवटराम अति प्रसन्न था। उसने महादेव से मांगा कि मुझे ऐसे पुत्र की प्राप्ति हो जिसमें एक हजार बैलों की शक्ति हो, जो आपको भी अपने कंधे पर बिठाकर घुमा सके, इतना ताकतवर हो। जैसे मैं आपकी भक्ति में लीन रहता हूँ, मेरा पुत्र भी सदैव आपकी भक्ति में लीन रहे, वो आपका सबसे प्रिय भक्त बने। मुझे ऐसे पुत्र की कामना है। महादेव थोड़ा मुस्कुराए और केवटराम से कहने लगे, सोच लो, जो वरदान तुम मांगोगे मैं उसी अनुसार वरदान दूंगा। केवटराम कहने लगा, हाँ महादेव, मुझे ऐसे ही पुत्र की कामना है, मेरी इच्छा पूरी कर दीजिए। उसके पश्चात महादेव केवटराम को तथास्तु कहकर अंतर्ध्यान हो गए। कुछ समय के पश्चात केवटराम के घर में पुत्र का जन्म हुआ, किंतु वह आधा मनुष्य और आधा बैल के रूप में था।
केवटराम अपने पुत्र को देखकर चकित रह गया, पर क्योंकि वो महादेव का आशीर्वाद था, इसी कारण केवटराम ने उसे अपने गले से लगा लिया और उसकी परवरिश करने लगा। उसने अपने पुत्र का नाम नंद किशोर रखा, पर जैसे जैसे उनका पुत्र बड़ा होता गया तो बहुत ही शक्तिशाली होता गया, परंतु उसकी बुद्धि भी एक बैल की तरह थी। उसे जो भी सिखाया या ज्ञान दिया जाता, वो केवल ओम नमः शिवाय ही बोलता रहता था। सदैव ओम नमः शिवाय की धुन में गुम रहता था। उसके पिता ने उसे खेती के काम में भी लगाने की कोशिश की, किंतु वह केवल महादेव की भक्ति में लीन रहता था। और एक बार उसने जिद पकड़ ली कि उसे महादेव के पास कैलाश जाना है। वो महादेव के साथ ही रहना चाहता था। उसने खाना पीना और बोलना सब कुछ त्याग दिया। उसकी हालत बहुत ही बिगड़ने लगी। उसकी इस भक्ति को देखकर महादेव खुद को रोक नहीं पाए और उसे दर्शन देने के लिए प्रकट हो गए। केवटराम महादेव के चरणों में गिरकर रोने लगे और कहने लगे, महादेव, ये कैसी लीला है आपकी? मैंने तो आपसे अद्भुत पुत्र की कामना की थी। महादेव मुस्कुराए और बोले, केवटराम, तुमने ही बैल की शक्ति, मेरी भक्ति और मेरी सेवा में लीन रहने वाले पुत्र का वरदान मांगा था। मैंने तो केवल तुम्हारी इच्छा की पूर्ति की है। केवटराम को एहसास होता है कि उसका पुत्र किसी महान कार्य के हेतु ही उत्पन्न हुआ है। वे महादेव से प्रार्थना करते हैं कि वे उनके पुत्र को अपने साथ कैलाश ले जाए, क्योंकि यहाँ पर वो उनके वियोग में अपने प्राण त्याग देगा। महादेव नंद किशोर के सर पर अपना हाथ रखते हैं और उसे वरदान देते हैं कि संसार नंद किशोर को नंदी के नाम से जानेगा, जो मेरा वाहन भी होगा। नंदी सदैव मेरे साथ कैलाश में उपस्थित रहेगा। तब से नंदी महादेव के सबसे प्रिय सेवक माने जाते हैं। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको ये नंदी भक्ति की कथा? अगर आपको ये कथा पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी ही रहस्यमयी कहानियां सुन सके। धन्यवाद।